बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilal programmer। Friends, आज के इस लेक्चर पे हम लोग देखेंगे कि हम लोग table को किस तरह से प्रिंट करवा सकते हैं अपने while loop के अंदर। आई होप सो कि आप लोगों ने मेरे लास्ट वाले लेक्चर देख लिए होंगे। तो आज हम लोग बनाएंगे print table. फिर table को किस तरह से हम लोग प्रिंट करवाएंगे। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपके पास मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें। हम लोग table बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इंट लेंगे, int a is equal to one कर देंगे। ये हम लोग वाइल के अंदर यूज़ करेंगे और उसके बाद एक और वेरिएबल लेंगे जिसका हम लोगों ने table चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं बी ले लेता हूँ वेरिएबल। अब मैं सबसे मैं प्रिंट लिखूंगा। प्रिंट एफ लिखने के बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा enter number for print, enter number for print table. हम लोग जो जिसका table चाहते हैं ना वो नंबर हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे। फिर हम लोग उस नंबर को जो है इनपुट भी गेट करेंगे स्कैन एफ की मदद के साथ, और उसके बाद हम लोग हमारे पास इंटीजर है और हम लोग एंड ऑपरेटर का यूज़ करेंगे, इसको एड्रेस ऑपरेटर भी कहते हैं। और हम लोग हमारे पास जो है वो बी हमने कंसीडर किया था तो हम लोग बी लिख देंगे। उसके बाद हम लोग इसके अंदर वाइल लिखेंगे। वाइल लिखा, वाइल लिखने के बाद कहाँ तक table प्रिंट कराना चाहता हूँ मैं, मैं चाहता हूँ कि मैं जस्ट टेन तक table अपना प्रिंट करवाऊँ। उसके बाद मैं यहाँ पर जो है वाइल के अंदर, वाइल की बॉडी के अंदर लिखूंगा प्रिंट, जस्ट एक, एक लाइन की स्टेटमेंट और आपका table प्रिंट हो जाना है प्रिंट। अब मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ यहाँ पर। सबसे पहले मैं आपको ये शो करा दूँ कि table बेसिकली होता किस फॉर्मेट में, किस तरह का table होता है और हम लोग बनाने क्या वाले हैं, हमारी आउटपुट जाएगी वो किस तरह से आएगी। हम लोग लिखेंगे for example eight multiply by five equal to forty, same as it eight multiply by six. अगर हम लोग एट का table चाहते हैं, eight multiply by six is equal to forty eight. हम लोग इस तरह का फॉर्मेट बनाएंगे, इस तरह से हम लोग table जब प्रिंट करवाएंगे। तो इस तरह, इस तरह का table प्रिंट करवाने के लिए हम लोगों को सबसे पहले यहाँ पर लिखना होगा परसेंटेज साइन, फिर इंटीजर के लिए डी, और हम लोग जो है यहाँ पर जो लिखेंगे वो लिखेंगे स्टेरिक। स्टेरिक लिखने के बाद फिर से हमने ये लिखना है परसेंटेज साइन डी लिखेंगे। उसके बाद ये हो गया, फिर उसके बाद हम लोग लिखेंगे यहाँ पर स्पेस इक्वल टू, फिर से परसेंटेज साइन डी लिखेंगे। अब ये क्यों लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर बी, क्योंकि बी वो नंबर होगा बी वो नंबर होगा जो इससे रिलेटिव होगा, इससे रिलेटिव होगा, क्योंकि इंटीजर है, डेसिमल नंबर है, इससे रिलेटिव होगा ये बी। और उसके बाद फिर कॉमा देने के बाद फिर जब ये प्रिंट हो गया, इसके आगे हमारे पास क्या है, स्टेरिक है, तो हमारे पास स्टेरिक आ जाएगा। फिर उसके बाद हमारे पास क्या है, 5 6 7 8, जो काउंटिंग चल रही है वो कौन सी चल रही है, वो ए वाली चल रही है। तो इसके बाद मैं क्या कर दूंगा, इसको ए लिख दूंगा। अगर मैं इतना प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करूं, इतने प्रोग्राम को अगर मैं एग्जीक्यूट करूं, आपको मैं इसकी आउटपुट दिखा दूं। फॉर एग्जांपल मैं 5 का table जाता हूं तो मेरे पास कुछ इस तरह से इसकी फॉर्मेट जो है वो आ जाएगी। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक स्लैश एन डाल देता हूँ ताकि नई लाइन में हमारे पास आंसर आए। अब उसके बाद मैं क्या करूँगा, ये दो चीज़ें मैंने लिख दी, ये किससे रिलेटिव होगी, पहला बी जो है इससे रिलेटिव हो गया, सेकंड ए जो है वो इससे रिलेटिव हो गया, बीच में इसके मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा, फिर इसके ए के बाद हमारे पास ये आएगा इक्वल टू, इक्वल टू के बाद हमारे पास इसका कोई हमें अ-, अभी तक हमने कुछ इनपुट नहीं दिया, उसकी इनपुट देने के लिए हम लोग क्या कर देंगे, B multiply by A, just इतना करेंगे और प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे हम लोग, और कोई नंबर इंटर करेंगे जिसका हम लोग table प्रिंट करवाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं 7 का table प्रिंट करवाना चाहता हूँ, 7 लिखा तो मेरे पास ये जो है table आ गया 7 का। कितना इजी वे से हम लोग table प्रिंट करवा सकते हैं। आप लोग 7 की बजाय मल्टीपल नंबर्स भी प्रिंट करवा सकते हैं, चाहे आप लोग टेन, टेन से लेकर 100 तक करवा सकते हैं, 900 तक करवा सकते हैं, जहाँ तक आपका दिल करता है वो वहाँ तक आप लोग करवा सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल 300 तक table जाता हूँ, इस प्रोग्राम को मैं एग्जीक्यूट करूँगा और यहाँ पर अब मैं अब की बात जो है ना मैं चाहता हूँ कि मैं 6 का table प्रिंट कराऊँ। मैंने लिखा 6 तो मेरे पास जो है ये 6 का table जो है वो आ गया। I hope so कि आपको आज का lecture समझ आ गया होगा किस तरह से हम लोग जो है इजीली, इजीली मेथड से हम लोग table को प्रिंट करवा सकते हैं। तो अपना ख्याल रखें, हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।